नमस्कार दोस्तों, wealth sky के एक और नए इंटरेस्टिंग वीडियो में आप सभी लोगों का स्वागत है। मेरा नाम है सुधीर और बात करेंगे इस वीडियो में हम निफ्टी एंड बैंक निफ्टी के बारे में, दोनों के चार्ट को अंडरस्टैंड करेंगे, समझने की कोशिश करेंगे। आफ्टर बजट के बाद अगर देखा जाए तो आज जो बैंक निफ्टी की एक्सपायरी आई है करीब करीब आपकी हम कह सकते हैं forty one three fifty one three hundred के आसपास की यहाँ पे एक्सपायरी है, क्योंकि प्रोविजनल क्लोजिंग थोड़ी सी नीचे आई है। और निफ्टी जो क्लोज हुआ है अगर हम बात करें तो अराउंड आपका चवालीस हज़ार चार सौ तेरह के आसपास क्लोज हुआ है। तो कह सकते हैं कि जो बजट का जो इम्पैक्ट था अभी भी मार्केट में देखने को मिला है, खासकर जो वीक एंड है उधर ज़्यादा इम्पैक्ट देखने को मिला है, क्योंकि बैंक निफ्टी कंटिन्यू वीक था। एच डी एफ सी की गाइडेंस के बाद बैंकिंग स्टॉक्स में कंटिन्यू प्रॉफिट बुकिंग देखने को मिल रही है और वहाँ पे वीकनेस देखने को मिल रही है। तो बैंक निफ्टी नेगेटिव साइड पे पार्टिसिपेट ज़्यादा करता है रादर देन निफ्टी। निफ्टी थोड़ा सा हम कह सकते हैं ऊपर के लेवल से थोड़ा सा नीचे आया था। अगर हम अपने सेटअप के हिसाब से बात करें, जिसके हिसाब से हम काम करते हैं, सिंपल सा सेटअप है उसके बेसिस पे हम काम करते हैं। वन मिनट का हाई और लो, अगर हाई ब्रेक होता है तो हम उसको शॉर्ट करते हैं और डे लो का टारगेट हम यहाँ पे अचीव करने की कोशिश करते हैं। तो अगर आप आज का ट्रेडिंग सेशन भी देखोगे तो आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा, देखो हम्म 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 देखो सिंपल ही चीज़ है, अगर आपको मतलब सिंपल वे में ट्रेडिंग करनी है ना तो वन मिनट का हाई और लो बहुत ही बेहतरीन सेटअप है। अगर आपने इस पर दो महीने तीन महीने थोड़ा सा मन लगा के काम कर लिया ना तो आपको मार्केट की हर सिचुएशन समझ में आने लगेगी और फिर आपको ओवर ट्रेडिंग से बचोगे आप, प्लस जो अनवांटेड लॉस आप कर लेते हो उससे बचोगे और आपकी प्रॉफिटेबिलिटी अपने आप बढ़ जाएगी। ठीक है, यहाँ पे आप देखो मार्केट खुला, आपको पहले एक कैसी कैंडल मिली, आपको रेड मिली, then green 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 then red. तो हमारा सिंपल सी चीज़ है, हमारा हाई और लो क्या हो गया, ये हमारे पास लो हो गया और ये हमारे पास हाई हो गया। ठीक है, ये हाई हो गया। बैंक निफ्टी ने क्या किया, थोड़ा सा नीचे आया, फिर पुल बैक दिखाया, फिर नीचे आया, उसके बाद इसने हाई को ब्रेक किया। जैसे ही हाई को ब्रेक किया तो यहाँ पे हमारा क्या है, शॉर्ट बनेगा और विद इन ना फाइव मिनट्स में हमें डे लो का टारगेट यहाँ पे मिल गया। अब आप सोचोगे कि आप पाँच मिनट में ही ट्रेडिंग खत्म हो गई, तो अगर आप देखोगे यहाँ पे हाई कितना था आपका फिफ्टी वन नाइन हंड्रेड का, यहाँ पे शॉर्ट था, और जो लो बना वो आपका फिफ्टी वन फाइव हंड्रेड का, चार सौ पॉइंट पाँच मिनट के अंदर आपको मिल गए। अगर आपने कोई सा भी ऑप्शन लिया होगा शॉर्ट साइड पे, डबल से भी ज़्यादा हो गया, आपका काम बन गया यहाँ पे। सेम चीज़ निफ्टी, निफ्टी का अगर आप देखोगे तो निफ्टी ने भी सेम चीज़ यहाँ पे फॉलो अप किया। यहाँ पे देखो ठीक है, यहाँ पे अगर आप देखोगे तो ये आपका वन मिनट का लो हो गया, ये वन मिनट का हाई हो गया। हाई टूटा, आपने शॉर्ट किया, नीचे आया थोड़ा सा, फिर ऊपर गया, लेकिन हाई के ऊपर सस्टेन नहीं किया है, ठीक है ना। मैंने आपको हमेशा बताया है कि स्टॉप लॉस आपका जब हिट होता है जब मार्केट ने हाई के ऊपर सस्टेन करना स्टार्ट हो जाए, तब आप लॉस में हो तो आप अपनी पोजीशन को काट दो। ऊपर गया, इमीडिएटली सेलिंग देखने को मिली और आपको ऑलमोस्ट एक दो तीन कैंडल में आपका डे लो हिट हो गया। इस केस में आपने कोई सी भी पुट ली होगी, इवन चौबीस चार सौ की पुट ली होगी या फिर चौबीस हज़ार तीन सौ की भी पुट ली होगी, सारी डबल डबल हो गई, ठीक है ना। अराउंड सेवेंटी रुपीज़ से वन फोर्टी तक चली गई थी। तो सिंपल सी चीज़ थी, आपकी ऑलमोस्ट बीस पच्चीस मिनट में ही ट्रेडिंग यहाँ पे कंप्लीट हो गई। उसके बाद हाँ मार्केट नीचे गया, बट ये आपको नहीं पता कि ये नीचे जाएगा या नहीं जाएगा, या फिर आपको अंडरस्टैंड करना पड़ेगा, आपको बिहेवियर समझना पड़ेगा, उसके बाद आपको एक ट्रेडिंग ट्रेड डालनी पड़ेगी। बट इस सिचुएशन में क्या है, आपको टारगेट मिल गया, आप अपना टारगेट बुक किया आपने और आप मार्केट से बाहर हो गए, आप इजीली अपना rest of the day enjoy कर रहे हो, ठीक है। ये सिंपल सा लॉजिक है जो मैं आपको कंटिन्यू समझाता आया हूँ पिछले ऑलमोस्ट एक दो साल में। प्लस कल मैंने एक वीडियो डाला था रिगार्डिंग जिसमें कि Brokerage आपको सेव करनी चाहिए, और बहुत सारे लोगों ने एस ए एस में ऑलरेडी अकाउंट खोल रखे हैं। जिन लोगों के नहीं खुले हुए हैं तो आप लोगों से मैं रिक्वेस्ट करूंगा कि एस ए एस ऑनलाइन में आप अपना अकाउंट खोल लीजिए। और यहाँ पे अगर आप प्राइसिंग की बात करता हूँ मैं, तो अगर आप नॉर्मल कोई ट्रेड डाल रहे हो, मतलब आप बिना किसी प्लान के, यानी कोई मंथली प्लान ना चला के आप नॉर्मल ट्रेड कर रहे हो, तो नाइन रुपीज़ पर ट्रेड है, जो कि अगर हम देखें ज़ीरोधा ग्रो से काफ़ी आधी है, ठीक है। अगर आप प्लान यूज़ करते हो, आपको लगता है नहीं मेरे को तो बहुत सारी ट्रेड हो जाती है, मेरे को अनलिमिटेड टाइप का प्लान चाहिए, तो वन ट्रिपल नाइन सबसे बेस्ट प्लान है। अगर आप ये यूज़ करते हो तो आपकी महीने में दो हज़ार से ज़्यादा Brokerage लगेगी ही नहीं, ज़्यादा से ज़्यादा दो हज़ार दो सौ रुपये जाएगी, इससे ज़्यादा नहीं जाएगी। और अगर आपको लगता है नहीं मेरी उतनी ज़्यादा ट्रेड नहीं है, मैं दिन की दस पंद्रह बीस ट्रेड डालता हूँ, तो आपके लिए ट्रिपल नाइन का प्लान सफिशिएंट है, ठीक है ना। तो ये प्लान आप एक्टिवेट करा लीजिए अपने एस ए एस अकाउंट में, ताकि आपकी जो Brokerage है वो सेव हो, क्योंकि आपको पता है एस टी टी बढ़ा दिया गया है, तो एस टी टी बढ़ने की वजह से आपकी कॉस्टिंग और ज़्यादा बढ़ने वाली है ट्रेडिंग में। तो अगर आप अपनी Brokerage को सेव करोगे तो काफ़ी हद तक आप प्रॉफिटेबल रहोगे, और अगर आप लॉस में हो तो आपके लॉसेस बहुत तेज़ी से नहीं बढ़ेंगे, ठीक है। ये वीडियो मैंने ऑलरेडी कल एक्सप्लेन किया था, आपको रीज़न भी बताए थे सारे। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखा है तो चैनल पे जाके उस वीडियो को देख लीजिएगा, आपको चीज़ें समझ में आ जाएगी। अब कल निफ्टी की एक्सपायरी है, उसको समझ लेते हैं कहाँ पे हो सकती है। तो अगर मैं यहाँ पे बात करूँ निफ्टी एक्सपायरी की, तो जो मेरे को लग रहा है वो अराउंड चौबीस हज़ार पाँच सौ के आसपास, क्योंकि साइकोलॉजिकल फिगर है, इसी के आसपास निफ्टी घूम रहा है। जब परसों के ट्रेडिंग सेशन में, यानी परसों जब मैंने वीडियो बनाया था और मैंने आपको बताया था कि जो चौबीस पाँच सौ का शॉर्ट स्ट्रेडल की वैल्यू आपकी करीब करीब चार सौ बीस रुपये थी, जो घट के कितनी रह गई है, सिर्फ एक सौ साठ रुपये, ठीक है ना। क्योंकि ये शॉर्ट स्ट्रेडल मैंने खुद बेच रखा है, तो मेरे को एक्सपेक्टेशन ये है कि ये चौबीस हज़ार पाँच सौ के आसपास एक्सपायरी कर सकता है।
ठीक है, ये पॉइंट आपको ध्यान में रखना है। ठीक है, क्योंकि काफ़ी हद तक बहुत अच्छा प्रॉफिट ऑलरेडी मिल रहा है, बट मेरे को एक्सपेक्टेशंस लग रही है कि ये यहीं कहीं एक्सपायर हो जाएगा, तो फिर इसीलिए मैंने उसको होल्ड कर रखा है, कल तक अराउंड बारह एक बजे के आसपास काट दूंगा। ठीक है, अगर हम चार्ट पे चलते हैं तो सिंपल सी चीज़ ये है कि चार्ट पे अगर आप देखोगे तो जो रेजिस्टेंस एरिया है वो आपका क्या है। अगर मैं फिफ्टी मिनट टाइम फ्रेम पर जाता हूँ तो देखो सिंपल सी चीज़ है, आप चाहो तो इस तरीके से एक ट्रेंड लाइन खींच सकते हो, यहाँ से इस तरीके से, ये इस तरीके से आप ट्रेंड लाइन खींच सकते हो। इसके आसपास, इस ट्रेंड लाइन के आसपास ये रेजिस्टेंस फेस करेगा, क्योंकि यहाँ पे आपको दिख रहा है ऊपर गया, नीचे आया, फिर इसी लेवल पे रेजिस्टेंस फेस किया, फिर नीचे आया, फिर इसी लेवल पे रेजिस्टेंस फेस किया, फिर गिरा, और कल भी इसने इसी लेवल पे रेजिस्टेंस फेस किया है। हालांकि मल्टीपल टाइम ये टेस्ट हो चुकी है, लेकिन फिर भी ये चौबीस हज़ार पाँच सौ के आसपास ही है। तो ये ध्यान में रखना कि यहाँ से थोड़ा बहुत ये नीचे आके फिर ये रिकवरी दिखा सकता है। बट प्रॉब्लम कहाँ है? प्रॉब्लम यहाँ है कि ग्लोबल मार्केट में अगर आप फ्यूचर्स देखोगे ग्लोबल मार्केट के, वो अभी बहुत ज़्यादा नेगेटिव हैं। डेढ़ सौ पॉइंट डाउ फ्यूचर नेगेटिव है और नैस्डैक फ्यूचर भी करीब दो सौ पॉइंट नेगेटिव है। अगर ये रात में गिर के बंद होते हैं तो फिर चांसेस बन सकते हैं कि निफ्टी चौबीस हज़ार चार सौ पे एक्सपायरी दे दे। बट किसी भी रीज़न से अगर ये रिकवर होके बंद होते हैं, मान लीजिए पचास सौ पॉइंट ही गिर के बंद होते हैं, तो फिर चांसेस बहुत ज़्यादा बन सकते हैं कि निफ्टी की एक्सपायरी चौबीस हज़ार पाँच सौ पे होगी। तो पूरी अगर ओवरऑल रेंज की बात करूं तो मैं रेंज को इस तरीके से प्ले करने की कोशिश करूंगा। अगर आप यहाँ पे समझोगे तो यहाँ पे जो रेंज होगी वो ये होगी, ये अपर साइड एक रेजिस्टेंस पॉइंट होगा चौबीस हज़ार छः सौ का, इसके पास आएगा तो मैं थोड़ा सा सेलिंग की साइड पे व्यू रखूँगा। और नीचे अगर ये इस लेवल को मिलता है अराउंड चौबीस हज़ार दो सौ सत्तर दो सौ अस्सी के जोन में, तो यहाँ पे मैं बाय करने की कोशिश करूँगा। और अगर ये इसी लेवल के आसपास ही ट्रेड करता रहता है तो मैं इसको अवॉइड करने की कोशिश करूँगा, क्योंकि ये फिर प्रीमियम डिके करेगा और उसका कोई बेनिफिट यहाँ पे मिलने वाला नहीं है, यानी ये साइडवेज चला जाएगा। ठीक है, निफ्टी का आपको व्यू समझ में आ गया। बैंक निफ्टी की बात कर लेते हैं। बैंक निफ्टी थोड़ा सा वीक दिख रहा है आज भी, इसने अगर देखा जाए तो इक्यावन हज़ार को ब्रेक करके उसके नीचे कामकाज भी किया, तो लेकिन नीचे से काफ़ी हद तक एक अच्छी रिकवरी देखने को मिली है। ठीक है, तो बैंक निफ्टी के लिए इंपॉर्टेंट क्या है? बैंक निफ्टी के लिए इंपॉर्टेंट है अगर ये इक्यावन हज़ार पाँच सौ के ऊपर सस्टेन करने लगता है तो फिर आपको यहाँ पे जो थोड़ी बहुत रिकवरी है वो अराउंड आपको दोबारा से इक्यावन हज़ार आठ सौ तक देखने को मिल सकती है। नहीं तो अदरवाइज इसमें ऑलरेडी आज एक मोमेंटम हो चुका है, तो मुझे ये लगता है कि ये इक्यावन हज़ार से लेके इक्यावन हज़ार पाँच सौ के बीच में ये कंसोलिडेशन करेगा। ये पॉइंट आपको ध्यान में रखना है, इसके बीच में ये कंसोलिडेशन करेगा, तो इससे कुछ ज़्यादा लेना देना है नहीं। निफ्टी की एक्सपायरी है, निफ्टी पे ही हम ज़्यादा फोकस करेंगे। ठीक है, ग्लोबल मार्केट की बात मैंने ऑलरेडी यहाँ पे आपको बता दी है। अभी जो करंटली दिख रहे हैं थोड़े से नेगेटिव दिख रहे हैं। क्लोजिंग कहाँ आती है वो ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहेगा। तो फिलहाल जो सिचुएशन दिख रही है वो यही है कि कल कंसोलिडेशन वाला एक ट्रेडिंग सेशन हो सकता है, तो आपको अपनी क्वांटिटी थोड़ी सी कम रख के कामकाज करना चाहिए। ठीक है, तो I hope दोस्तों ये पर्टिकुलर डाटा आपको समझ में आ गया होगा। दोस्तों फिलहाल इस वीडियो में इतना ही है। I hope ये वीडियो आपको पसंद आएगा। वीडियो पसंद आता है तो लाइक और शेयर ज़रूर करिएगा और चैनल को जो सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि मैं सुधीर लेके आता रहूँगा हर दिन आपके लिए नए नए वीडियो। इसी के साथ शुक्रिया दोस्तों, जय हिंद।